BYD Dolphin ये एक ऐसा नाम है जो हम काफ़ी टाइम से इंडियन मार्केट में सुन रहे हैं because काफ़ी लोग समझते हैं, चाहते हैं कि Dolphin BYD Dolphin Indian market में भी आए। इंटरनेशनली BYD इस गाड़ी को ऑलरेडी काफ़ी मार्केट्स के अंदर सेल कर रही है इंक्लूडिंग Nepal. मैं Nepal में हूँ, I am driving the BYD Dolphin and इसके अलावा बहुत सारा एक्शन आने वाला है। I promise you मैं आपको डिसअपॉइंट नहीं करने वाला। इसके बाद मैं चलाऊंगा MG 4 EV Nepal के अंदर and the blockbuster of my trip is gonna be the upcoming new generation Ford Endeavour जो शायद India में वापस इस साल आने वाली है। सो Endeavour का वॉक थ्रू, Endeavour की ड्राइव, MG4 का वॉक थ्रू, MG 4 EV की ड्राइव, इसका वॉक थ्रू, इसकी ड्राइव, तो बहुत सारा एक्शन आने वाला है। एंड फॉर द नोटिफिकेशन बहुत सिंपल है guys, do subscribe and hit the bell icon as well. With the bell icon जब वीडियो लाइव जाएगा आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। ये वीडियो प्रॉपर डिटेल रिव्यू नहीं है, I just got the car but I want to show you the car, कुछ वेरियस एस्पेक्ट्स के बारे में बात करूंगा। उसके बाद इन डिफरेंट वीडियो इसका driving point of view from a driver's perspective, space कितनी है, ड्राइविंग कंफर्ट कैसा है, ride quality for such roads कैसी है, क्या फीचर्स हैं, इंटीरियर्स के अंदर यूएसपी क्या है, बैटरी कितनी बड़ी है, वो एक डिफरेंट वीडियो आएगा। बट कुछ चीज़ों के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले ये सेगमेंट कौन सा है? Well, in the Nepal market ये MG 4 EV वाले सेगमेंट के अंदर आती है एंड India में भी मेरे ख्याल से एक बड़ी वाली hatchback या एक crossover, ये एसयूवी तो नहीं है, एक crossover या hatchback वाली ईवी आना ज़रूरी है। कुछ ऑप्शन मार्केट के अंदर है बट BYD कई बार अपनी गाड़ियों के अंदर ऐसे फीचर्स देती हैं, ऐसी बैटरी की टेक्नोलॉजी देती है जो बाकी गाड़ियाँ नहीं दे पाती। इंटरेस्टिंग पैरामीटर्स क्या है इस गाड़ी के, एक फ्रंट एंड दिखाता हूँ मैं आपको। डीआरएल सिर्फ यहाँ पे नहीं है, इसके साथ साथ एक स्माइली वाला डीआरएल बनता है, इसके ग्रिल के नीचे पूरी लेंथ पे जाता है। लाइकवाइज अगर आप साइड प्रोफाइल को देखते हैं तो टिपिकल वही आपको नए वाले ईवी मॉडल्स के आपको अलॉयज मिलते हैं। सॉरी टायर्स डर्टी हैं बिकॉज मैं ऑफ रोडिंग कर रहा था। 16 इंच के आपको पहिए मिलते हैं। उसके अलावा विंडशील्ड का जो लोअर पार्ट है, ये ऐसे कुछ एलिमेंट्स हैं जो BYD Dolphin के अंदर आपको दे रहा है for a sporty appeal. But best thing is at the rear. इसका जो रियर लाइट्स का पैटर्न है दैट इज लाजवाब। आप इसको देखिए, मैं गाड़ी को अंदर से ऑन करता हूँ for the lights and then just look at the pattern of the lights coming in. ये देखिए, एक एक्स है, एक क्रॉस है, ये मैंने सेगमेंट के अंदर पहले कभी नहीं देखा। एंड ऑफ कोर्स इसके बीच में BYD stands for build your dreams, उसका प्रॉपर यहाँ पे लोगो आता है। ओवरऑल प्रोफाइल जो गाड़ी की है, it is not overly sporty, it is not boring, एक अच्छा मैच है, स्लाइटली सोबर भी है जो काफ़ी लोग जाते हैं बिकॉज कई बार ईवीज फ्यूचर रेडी वाला डिज़ाइन लेके आती हैं, ये अच्छे से मार्केट में जेल हो सकती है। इसके अलावा जल्दी से एक ग्लिम्स देता हूँ आपको इंटीरियर्स का, प्रॉपर रिव्यू बाद में आएगा। तो इंटीरियर्स का टॉकिंग पॉइंट है 12.8 इंच का ये स्क्रीन जो Atto 3 के तरह रोटेट होता है, वो मैं आपको कल दिखाऊंगा। एंड उसके अलावा आपको स्टीयरिंग के पीछे एक छोटा सा स्पोर्टी सा स्पीडोमीटर कंसोल है, लाइक अ स्पोर्ट्स बाइक। उसके फंक्शंस क्या हैं आपको मैं दिखाऊंगा कल। एंड बड़े स्क्रीन के नीचे आपके पास काफ़ी फंक्शंस के लिए ये टॉगल स्विचेस हैं गोल गोल।
क्या करते हैं ये, क्या कुछ चेंज करते हैं, उसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। गाड़ी गाड़ी चलाने के बाद मैं आपको बताऊंगा। कुछ स्पेक्स मुझे पता है, अप्रॉक्सीमेटली 44 किलोवाट आवर की इसमें बैटरी मिलती है, डीसी फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करती है, लगभग zero to hundred in 12 seconds and certified range साढ़े तीन सौ किलोमीटर की है। तो ये स्पेक्स असलियत में कैसे बनते हैं, मैंने इसको कुछ बहुत ही स्टीप सड़कों पे चलाया है, स्लाइटली ऑफ रोडिंग करी है, शहर में चलाई है। So drivers perspective, ride comfort, punch वगैरह वगैरह वो सारा कवर करूंगा इन द नेक्स्ट वीडियो। तो guys do come back because from Nepal बहुत सारा एक्शन आपके लिए लाने वाला हूं। I am looking forward to driving the other two cars I mentioned to you, MG4 and the new Ford Endeavour. So action will keep you coming. I just need one thing from you, that is your support. So do subscribe and hit the bell icon as well. अभी के लिए एज अ फर्स्ट लुक आपको BYD की Dolphin कैसी लगी बताइए मुझे in the comment section below. By the way, BYD ने हमें बताया है कि इस साल इंडियन मार्केट में वो एक या दो नई गाड़ियां लॉन्च करने वाले हैं। ऑलरेडी आपके पास Atto 3 आती है, उनकी e6 भी आती है for the commercial usage, but इस साल एक और स्पेशल BYD India में आएगी। क्या वो Dolphin है, क्या वो Seal है? वेल, उसके लिए fingers crossed.